Tinge का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Tinge का noun और वर्ब दोनों तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। noun के रूप में Tinge का अर्थ होता है रंग, रंगत, स्वाद, आभा, झलक या हल्का रंग। वर्ब के रूप में Tinge का अर्थ होता है रंगना, भर देना या रंग देना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी त्वचा में एक अस्वास्थ्यकर धूसर रंग था, तो आप कहेंगे his skin had an unhealthy greyish tinge. His skin had an unhealthy greyish tinge. या अगर आप ये कहना चाहें कि आसमान पर हल्का गुलाबी रंग छा गया था, तो आप कहेंगे there was a faint pink tinge to the sky. There was a faint pink tinge to the sky.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।